हाँ जी गुरु, फाइनली वो फिल्म थिएटर में लग चुकी है जिसके लिए ट्रोलर्स रात दिन अपनी उंगलियां रगड़ रगड़ कर रगड़ रगड़ कर इसे बॉयकॉट कर रहे थे। जी हाँ, हम ब्रह्मास्त्र की ही बात कर रहे हैं। देखो बॉस, ये तो हमको इसके ट्रेलर से ही आइडिया हो गया था कि इसमें वीएफएक्स मूंगफली के भाव बिकने वाले हैं। बोले तो इतने चमकीले दृश्य इसमें नजर आते हैं जितने तो आजकल आसमान में तारे नजर नहीं आते। फिल्म अपनी शुरुआत से ही विजुअल कलर्स और वीएफएक्स को अपनी मुट्ठी में भरकर हमारे मुंह पर फेंक कर मारती है कि लो, इतने दिनों से जो तुमने वीएफएक्स वीएफएक्स लगा रखा था अब ठूंस लो। लेकिन गुरु, फिल्म ने जिस चीज़ पर अपने आप को बेचा था, बोले तो वीएफएक्स विजुअल, उनमें मेकर्स ने कोई कसर नहीं छोड़ी है। हालांकि क्लाइमैक्स थोड़ा और अच्छा हो सकता था। मतलब आपके पास इतनी सारी पावर्स हैं, इतने सारे कैरेक्टर्स हैं, तो क्लाइमैक्स को थोड़ा और इंगेजिंग बना देते। लेकिन जब फिल्म बनाने और पैसे लगाने वालों ने नहीं सोचा तो हम 500 का टिकट लेकर काय को अपना ज्ञान पेलें, है कि नहीं? फिल्म का फर्स्ट हाफ थोड़ा सा फास्ट है। शुरू के 10-15 मिनट में ही का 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 किरण का घूंघट उठ जाता है। फर्स्ट हाफ दो दिशाओं में चलता है, एक तरफ रणवीर और आलिया का गुलू गुलू तो दूसरी तरफ होनोलुलु, बोले तो एक्शन ही एक्शन। बाकी इसके सेकेंड हाफ को थोड़ा सा खींचा तो गया है। फिल्म में कैमरा एंगल, सिनेमेटोग्राफी तो बढ़िया है, लेकिन इसकी स्टोरी पर भी थोड़ा और काम कर लेते तो हमको बुरा नहीं लगता, उल्टा अच्छा ही लगता प्रभु, है कि नहीं मित्रों? मतलब मेकर्स ने मैं पूछना चाहूँगा कि ऐसा नहीं लगता आपको कि फिल्म थोड़ी ज़्यादा लंबी हो गई है और इसको काट कर थोड़ा छोटा कर देना चाहिए या फिर स्टोरी को थोड़ा शॉर्ट कर देते? मतलब गुरु, शॉर्ट्स के ज़माने में कौन इतनी लंबी फिल्म बनाता है? बाकी रणवीर और आलिया की केमिस्ट्री गजब है। एक टाइम पर तो मेरे को स्क्रीन चूमने का मन कर रहा था, सही में मज़ा आ गया।
मजा आया।
हाँ, कुछ डायलॉग्स हैं जो आपको उतने इम्पैक्टफुल नहीं लगेंगे, लेकिन ठीक है। बाकी मेकर्स ने इसमें हमारे लिए एक ऐसा सरप्राइज रखा है कि मेरे को ये समझ में नहीं आया कि इन्होंने इसे सरप्राइज रखा तो रखा कैसे। फिल्म देखने जाएंगे तो आपको पता चलेगा। बाकी हमने ये नया चैनल आज ही बनाया है तो बोहनी समझ कर ही सब्सक्राइब कर देना।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी?
तो करना।
चलिए, जय हिंद, जय भारत।